नमस्कार किसान भाइयों, Bazar Report चैनल पर मैं हेमंत यादव आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, सबसे पहले तो कहना चाहूँगा बधाई हो आपको कि प्याज है वो तीस रुपये बिक चुका है जयपुर मंडी में। और हमने जो टारगेट लिया था पंद्रह अगस्त का कि पंद्रह अगस्त तक तीस रुपये किलो बिक जाएगा, और ये एक दिन पहले ही हो चुका है। बाकी कुछ मंडियों में भी पीछे तीस इकतीस रुपये एक दो लोट बिके हैं, पर जयपुर मंडी में लगभग आज अच्छा खासा जो प्याज है उनतीस तीस रुपए के आसपास बिका है। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं लहसुन के ऊपर भी चर्चा करेंगे और प्याज के ऊपर भी, क्योंकि लहसुन और प्याज किसान है वही आज इस वीडियो को देखें, उनके लिए बहुत ही अच्छी जानकारी होने वाली है। तो सबसे पहले बात करते हैं प्याज की। तो प्याज में किसान भाइयों जो तेज़ी का माहौल बन रहा है वो बहुत ही अच्छा है, किसान भाइयों के लिए फ़ायदे का सौदा है और उनकी जो उम्मीदें हैं वो पूरी होने वाली हैं। लगभग तीस रुपए का प्याज बिक चुका है और जो एवरेज है वो भी लगभग अच्छा खासा है, बाईस रुपए से लेकर सत्ताईस रुपए के बीच में एवरेज प्याज बिका है आज। नासिक वाला भी, मथानिया की बात करें मथानिया भी और भोपालगढ़ वो भी बिका है। और जो नीचे चोपड़ा जो हल्की क्वालिटी का आता है नासिक से, वो लगभग पंद्रह सोलह रुपए बिका है। तो उसमें फिफ्टी परसेंट का अचानक से बूम आया है, क्योंकि जो सात आठ रुपए से लेकर नौ दस रुपए के आसपास बिक रहा था मैक्सिमम, वो अब पंद्रह सोलह रुपए के आसपास बहुत ही ज़्यादा लोट देखने को मिले थे अलवर मंडी, इसमें सॉरी जयपुर मंडी में। तो धीरे धीरे प्याज है वो अपना रंग रूप बदल रहा है और आने वाले समय में हो सकता है जो ये अगस्त का महीना है ये ख़त्म होते होते ये लगभग चालीस को भी छू जाए, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। बस आप किसान भाइयों को थोड़ा सा धैर्य के साथ काम करना है। अपना जो प्याज है उसको आवक है वो मंडियों में अपने हिसाब से थोड़ा थोड़ा करके ही लेके आए, क्योंकि अगर मंडियों को फुल कर दोगे तो थोड़ा सा उसमें भी डाउन देखने को मिल सकता है। पर अभी जो मार्केट है चारों तरफ से अच्छा है, जो ग्राहकी है वो भी बहुत अच्छी है। और ये थोड़ा सा सावन का महीना है, ये भी जैसे जैसे ख़त्म होगा तो प्याज में और भी ज़्यादा तेज़ी का माहौल बन सकता है। पर तूफानी तेज़ी की देखो मैं भी अभी कुछ भी कह नहीं सकता और ना कुछ जो लोग व्यापारी वगैरह उनसे भी पूछता हूँ वो भी अभी तूफानी तेज़ी के बारे में कोई अपनी राय नहीं दे रहे, पर इतना अंदाज़ा ज़रूर दे रहे हैं कि लगभग चालीस रुपए के आसपास प्याज बिकने वाला है अगस्त के एंडिंग तक। तो ये है पूरी संभावना।
बात करते हैं अगर किसान भाइयों स्टॉक की, कुछ लोग कमेंट करते हैं कि हमारे इतना जैसे एरिया में इतना परसेंट है, फिफ्टी परसेंट है, कोई सेवेंटी परसेंट बोल रहा है, तो ये उनकी गलतफहमी है, क्योंकि किसान भाइयों हो सकता है उनमें कुछ लोग ऐसे भी हों जो लोग ये बोलते हों कि हमारे पास अस्सी परसेंट प्याज बचा है एरिया में, उनके पास बिल्कुल जीरो है, क्योंकि वो बेच चुके हैं प्याज को। एक्चुअली में जो हकीकत जो प्याज का स्टॉक है वो लगभग 25 से 30 परसेंट अच्छी क्वालिटी का प्याज है और 10 से 15 परसेंट आप लगा लो जो गोल्टा ये जो हल्की क्वालिटी का है, चौपड़ा साइज का ये है, यानी टोटल लगभग 40 परसेंट प्याज है किसानों के पास और व्यापारियों के पास। जो तेजी का माहौल बन रहा है ये है जो अभी चारों तरफ से बाजार खुले हुए हैं, बाहर भी एक्सपोर्ट हो रहा है और अच्छी खासी मात्रा में हो रहा है। नेपाल, बांग्लादेश, हर जगह माल अपना जा रहा है और उसी की वजह से तेजी का भी माहौल बना हुआ है। और अपने हिंदुस्तान में भी बात करें, ग्राहकी भी बहुत अच्छी है फिलहाल, उसी की वजह से डिमांड है तो माल की कीमत आपको मिलने वाली है। हाँ, एक बात कहना चाहूँगा कि जैसे जैसे ये पचास रुपए के आसपास पहुंचेगा, सरकार एक्शन में आने वाली है, क्योंकि उसने पहले ही कमर कस ली है और वो कुछ भी अफवाह या कुछ भी कह सकते हैं उसको वो मार्केट में डालेगी। मार्केट में डालने से किसानों में भय उत्पन्न होगा। जैसे कि अभी टमाटर कितना महंगा हो गया था और उन्होंने ऐसी अफवाहें उतारी और सत्तर रुपए में मार्केट में टमाटर बिकने लग गया ये, तो टमाटर अचानक से डाउन आ गया। तो इस तरह कुछ भी हथकंडे अपना सकती है सरकार, क्योंकि सरकार को अपनी पॉलिसी के हिसाब से चलना है, वो किसानों को हित में बिल्कुल ध्यान में रख के नहीं चलती है, ये तो आप भी मानते हैं। तो मैं यही कहना चाह रहा था, अगर सरकार आपके खिलाफ जाती है ये चीज़ें, क्योंकि देखो किसान भाइयों का जो खर्चा है बहुत ही ज़्यादा हो जाता है प्याज में, और सरकार को भी सोचना चाहिए कि चालीस रुपए तक अगर प्याज बिकता है तो उसमें किसानों को कुछ फायदा होता है, क्योंकि पंद्रह बीस रुपए का खर्चा आ जाता है। ये सरकार नहीं सोचती। सरकार जब दो रुपए चार रुपए बिकता है तब सरकार किसानों के लिए कुछ नहीं करती है। तो सरकार को सोचना चाहिए इस बारे में कि किसानों को एक एवरेज भाव तो मिले ताकि उनका जो लागत है वो उसको मूल्य मिल सके। जैसे ये प्याज पचास रुपए पहुंचेगा, एक्शन में आएगी सरकार, सबसे पहले एक्सपोर्ट बंद करेगी, बाहर एक्सपोर्ट बंद करेगी, उसके बाद प्याज जो नाफेड है वो मार्केट में लेके आएगी। ये दो तीन काम सरकार करने वाली है। और ये कब करेगी? ये सितंबर के फर्स्ट में या पंद्रह सितंबर के आसपास करने वाली है, क्योंकि उस दौरान प्याज आ, अपने चरम सीमा पर होने वाला है। क्योंकि क्रिसिल की रिपोर्ट भी बता रही है कि प्याज साठ से सत्तर रुपए जाएगा, तो हो सकता है सितंबर में ये माहौल बने।
तो इसलिए अपना जो प्याज है, मैं किसान भाइयों को यही कहना चाहूँगा कि अपना थोड़ा थोड़ा करके निकालते रहिए। अपना अब जो भाव है वो ठीक है, कम नहीं है, उसको जो हल्की क्वालिटी का है उसको निकालते रहिए और सभी भाव लेना चाहिए ताकि आपको पूरा फायदा मिल सके। बात करते हैं लहसुन के ऊपर, तो लहसुन पे किसान भाइयों अभी जो मार्केट है लगभग एक सौ तीस रुपये के आसपास ऊपर में चल रहा है और बाहर से जो एक्सपोर्ट हो रहा है, इंपोर्ट हो रहा है, सॉरी इंपोर्ट हो रहा है, जो चाइनीज माल अफगानिस्तान होते हुए आ रहा है, वो अचानक से चार पांच गाड़ियां आप सुनने में आया कि दिल्ली में आई थी और दो तीन गाड़ियां जयपुर में भी आई हैं। इससे जो भाव है वो लगभग एक सौ सात रुपये, एक सौ दस रुपये के आसपास जो चाइनीज लहसुन है वो बिका था। तो इससे किसानों में घबराहट पैदा होगी कि अचानक से एक सौ सात रुपये, एक सौ दस रुपये आ गया तो देसी लहसुन का क्या होने वाला है। किसान भाइयों, इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि जो अपना देसी लहसुन है वो देसी लहसुन है। आज मैंने दोनों कलियां जो चाइनीज की है और अपना देसी, दोनों में फर्क किया, दोनों में बहुत ही डिफरेंट है, क्योंकि अपने जो छीलते हैं तो उसमें बहुत ही अच्छी महक आती है और जो चाइनीज माल है उसमें बिल्कुल नहीं आती। ये प्रयोग आप भी करके देखिएगा। और हो सकता है वायरस, कुछ लोग भाई कह रहे हैं वायरस है, वायरस है, आंखों का रोग उससे आ गया, तो ये तो देखो अफवाहें हैं, कुछ भी हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, पर उसमें जो क्वालिटी है वो नहीं बन पा रही है जो कि अपने देसी लहसुन में है। तो इससे जो चाइनीज लहसुन है इससे घबराने वाली आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अभी वो बैलेंस ज़्यादा हो गया था जो चाइनीज माल था, इसकी वजह से जो भाव है व्यापारियों को डाउन करना पड़ा। अभी जो क्योंकि मार्केट में सुनने में आ रहा है एक सौ पैंतीस रुपये, एक सौ तीस रुपये के आसपास लागत आ रही है चाइनीज जो माल आ रहा है उसको यहाँ लाने में, तो इससे नीचे आने वाला नहीं है वो। और अपना जो माल है वो भी अभी बहुत टाइम है अपने पास, ऐसा नहीं है कि अभी एक महीना है प्याज की तरह। अपना जो माल, नया माल आएगा वो फरवरी मार्च में आएगा, तो उससे पहले लगभग तीन चार महीने हो गए हैं, तो तीन चार महीने बहुत हैं। अपना थोड़ा थोड़ा करके माल निकालते रहिए, अच्छा भाव लेना चाहिए, अभी जो अच्छा है वो भी लेना चाहिए और आने वाला समय है अच्छा हो सकता है। और जो व्यापारी लोग हैं, मुकेश भाई भी हैं और काफ़ी व्यापारियों से मेरा संपर्क है, कह रहे हैं कि लगभग 200 का जो उन्होंने टारगेट फिक्स किया है वो 200 ज़रूर मिलेगा, पर 200 की आस मत रखिए। मैं तो ये कहता हूँ कि अभी जो मार्केट में है अपना थोड़ा थोड़ा करके निकालते रहिए और अफवाहों पे बिल्कुल ध्यान नहीं देना। आपके पास जो माल है अपने सविवेक से और हर क्वालिटी के हर भाव आपको लेने चाहिए ताकि एक एवरेज भाव आपको मिले। और मैं यही कहना चाहूँगा, अगर सरकार आपके खिलाफ जाती है तो आप भी सरकार के खिलाफ एक्शन लीजिएगा बिल्कुल, क्योंकि जब आपके पास अपने वोट की ताकत है उसका इस्तेमाल करिएगा। तो ये थी आज की ताज़ा रिपोर्ट, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। नमस्कार।